अगर भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न बूले ताके हमारी लेटस वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके आज हम बात करेंगे FACT इंडस्रियल लिमिटेड में घॉपकेंसी निकली है वैटक जो है गवर्मन आफ इंडिया की अंडर्टेकिंग है फर्टिलाइजर एंड केमिकल ट्रांसकॉर लेमिटेड इसमें जो वर्टेंचिट निकλीए रूप्रेंशीप के लिए वर्टेंशीप के लिए डिपलोमा क किया हो eligibility आपका first class diploma होना चाहिए minimum 60% marks for general category and 50% for SC and ST age limit आप यहां पर देख सकते हैं आपकी age जो है 23 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और category wise भी आप यहां पर देख सकते हैं अगर आप apprenticeship करना चाहते हैं जिन candidates ने ITI करी है तो वो भी इसके लिए apply कर सकते हैं one year का आपका training period रहेगा salary आप यहां पर देख सकते हैं qualification आपने ITI करी होनी चाहिए relevant trade में जिसके लिए आप apply कर रहे है eligibility 60% marks होने चाहिए general category के लिए और 50% SC and ST के लिए और age limit जो है general category के लिए 23 years और category wise यहां आप यहां से देख सकते हैं जो trades है वो आप यहां पर mentioned है कि कौन से trade में कितनी vacancies है डिप्लोमा आप देख सकते हैं जैसे chemical engineer में 15 है computer science, engineering, electrical, mechanical and diploma in commercial practices तो total number of जो डिप्लोमा में vacancies है वो है 57 अगर आप ITA trade में apply करना चाहते है तो total number of जो vacancies है 98 और जो divisions है trade में वो आप यहां से देख सकते हैं आप बात कर लेते हैं apply करने के लिए आपको apply करना है तो आप यह इनकी official website है इसका link आपको नीचर description box में मिल जायागा तो आप सीधा वहां से जाके apply कर सकते हैं apply करने की last date है 23rd January तो जो interested candidates है वो इनकी official website पे visit करके apply कर सकते हैं selection process है वो आप यहां पर देख सकते हैं qualification of exam जिसमें 50% marks होने चाहिए आपके और जो return test होगा वो भी 50% marks include करेगा आपका तो जो interested candidates हैं वो इनकी official website पे visit कर सकते हैं और apply कर सकते हैं तो friends इस video को अपने friends के साथ share करें और अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे comment box में जरूर थैंक यू friends